इस तरह से मटन भुना या भुना गोस बनाने के लिए अगर आप पूरा वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा बहुती कम मसाला के साथ और कुछ सिक्रेट मसाला के साथ इसको हम बना के तैयार किये हैं तो इस वीडियो को एंद तक देखने के लिए आपसे निवे दन है प्रेंट तो हेला यूट्व फैमिली आपके अपने चैनल लिपिका टेस्टर उसे में आपका स्वागत है वीडियो के बने रहे हैं वीडियो पसंद है तो लाइक चेर की साथ एक प्यारा सा कोमेंट कर दीजेगा और चैनल पे नहीं है तो प्ली ले लेंगे 800 गरम मटन मटन का पीसे को में अपर मीडियम साइज में रखे हैं मटन को मच्छे से दो के साप कर लिए हैं और हम आपर ले लिए मटन का फेट जो हमें भुना मटन बनाने के लिए वह जुरूरी है तो चली इसको हम साइट कर लेता है और मटन का जो मेन इंग् कर देंगे ऐसे करने से बुना मटन बनाने में प्याज हमारा बजल्दी सौफ्ट हो जाता है और खाने में भी टेस्टी लगता है तो प्याज को हम थोड़ा सा हाथ से क्रेस कर लिए तो चली लिए मटन को मेरीनेट कर लेते हैं तो मेरीनेट करने के लिए सबसे पहले हम यह पर कलर के लिए एक चम्मच हल्दी पोडर ले लेंगे एक चम्मच कस्मिरी लाल मेच पोडर दो चम्मच यहां पर हम अध्रक लोसन का पेस्ट दे देंगे एक चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट आप चाहे तो यहाँ पर एक चम्मच लाल मिर्च का पोडर डाल सकते हो अब यहाँ पर देड़ चम्मच हम धन्या पोडर डालेंगे एक चम्मच जीरा पोडर और एक से दो चम्मच सरसो का तेल अब हम अच्छे से सारे सुखे मसाला के साथ मुटन को मिलात हुए मेरिनेट कर लेंगे तो अच्छे से मुटन को मेरिनेट कर लिए अब दस मिनिट के लिए इसका हम रेक्ट पर रखते हैं तो चलिए कुछ सिक्रेट मसाला हम यहाँ पर बना लेते हैं तो गिये सोन करके हम यहाँ पर कड़ाय चड़ा लिए हैं कड़ाय हमारा हलका गराम हो चुका अब यहाँ पर एक चे डेड़ इंच के करीब हम यहाँ पर दाल चिने का टुकड़ा दे देंगे दू बड़ी इलाची चार लॉंग तीन छोटी इलाची एक चमच धेनिया एक चमच काली मिर्च और यहाँ पर आधा चमच नमक डाल देंगे नमक डालने से खड़ा मसाला का खुसबू बहुत ही अच्छा आता है और रोस्ट करने के बाद इसका जो पॉडर बनाएंगे तो पॉडर बहुत फाइन बनता है तो लगवाग इसको हम एक से डेड़ मिनिट अच्छे से मिडियम फिले में रोस्ट कर लेंगे तो हम अच्छे से एक गड़ाई को में अच्छे से साप कर लिए इसमें हम 5-6 समच सर्शुका तेल डालेंगे तो यहां पर तेल का ज्यादा इसमाल हम नहीं करेंगे प्रेन टाक कि हैं यहां पर माटन के जो फेट लिए उसी से हमारा तेल का इस्तवाल हो जाएगा जैसे ही तेल गराम हो जाए य कंल दो दो कि पोनेगे जब तक प्रmbrella कि अच्छे से उटना हो जाए और फ़ इसका इब सब्सक्ट को सब्सक्रेस करते हो धेर में मिदियम क्या खोराना ये व्क छोडियर सब्सक्राइब तो आपका प्याज जो है बहुत अच्छा सोफ्ट हो जाएंगे और उसका कलर भी बरकरार रहेंगे तो जिस अब यहां पर हम मटन को डाल दिये हैं और गेस का फिल्म को हम मेडियम टो है मेकर दिये हैं अब यहां पर मसाला थोड़ा सा लगा हुआ था हमारा बोल में यहां प तो भूना मसाला बनाते समय प्रेंट अब मटन को जितना भूनियेगा मटन उतना ही टेश्टी बनेगा तो यहां पर हम लगभग 2-3 मिनिट अच्छे से भून लिए हैं अब यहां पर दो तेजबत्ता इट कर देंगे लेवर के लिए अब इसको फिर से हम चाज से पाच मिनिट अच्छे से भूनेंगे तो यहां पर गेस के फिलम्ट को हम मेडियम टू है में रखें है तो लगभग हम मटन को छे मिनिट अच्छे से भून लिए हैं अब यहां पर हम थोड़ा सा नमक एड़ करेंगे तो नमक यहां पर थोड़ा सा सब्धानी से एड़ किजेगा फ्रेंट ताकि प्याज को सॉप्ट करते समय थोड़ा सामय आपन नमक मिलाए थे तो देख सकते हो मटन का जो फेट है धिरे-धिरे सॉप्ट हो रहा है इसको जितना भूनिएगा मटन का फेट जो है धिरे-धिरे पीघल के तेल के रूप में आ जाएंगे तो देख सकते हो मटन का कलर जो है पूरे अच्छे तरह से चेंज हो चुका है अब पूरे हमारा जो फेट है अच्छे से गल चुका आप यहां पर पाच मिनट के लिए हम मिडियम टू लोग फिले में ढग दिये थे हैं इसको फिर से हम दो सित्तिन में अच्छे से मिडियम टू लोग में बोन लेंगे तो लगबग 5 मिनिट हम अच्छे से भून लिए अब यहां पर जो हम सुखा मसाला को रोस्ट कई तो उसका पॉडर बना ले तो उसको हम डाल देंगे और यहां पर थोड़ा साम एक इंच के करीब जैफर ले लिए उसको हम एक ग्रेटर से थोड़ा सा घीस के डाल देंगे त सुखा मसाला को फिर से हम 2-3 मिनिट अच्छे से भून लेंगे इसको ज्यादा नहीं भूनना अपरें बना सुखा मसाला पहले ही हम रोस्ट कर लिए थे ज्यादा भूनेंगे तो इसका खुश्बू को खतम हो जाएगा तो लगबग हम दो मिनिट अच्छे से इसको भून लिए है अब यहाँ पर गरम पानी हम मेट करेंगे तो भूना मसाला में आप गरम पानी एट किजिए अपरेंट ठंडा पाने का इस्तेमाल यहाँ पर करने से हमारा जो मटन है जल्दी सौट नहीं होता है तो लगबग हम एक बड़ा कप में दो कप पानी डालेंगे और इसको हम धक के मिडियूम टू लो फिलम में 30 से 35 मिनिट के लिए इसी तरह छोड़ देंगे आप चाहे तो आपके पास टाइम नहीं हो तो कूकर में इसको मिडियूम फिलम में तीन सीटी लगा सकते हो लेकिन कड़ाई में इ मटन जो पूरी तर से सॉप्ट हो चुका है इसका ग्रेवी प्रफेक्ट आया देख सकतो इसमें हम ज्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं कि यह थे फेट के बज़त से हुआ है तो चिली इसको हम हलका ठंडा करके सब कर लेते हैं तो यह लीजी फ्रेंड गर्मा गरम भूना मट बन के हो चुका है तेयार तो देख सकते उसका कलर कितना पॉर्फेक्ट आया है इसका ग्रेवी दिखे कितना सुंदर कितना ठीक बना है तिस तरह आप नाके रोटी जाए पती या नन के साथ इंजे कर सकते हो तो यह वीडियो आप लोग को पसंद आया है तो प्लीज एक ल कर दो coisa दो कर दो कितना सुंदर का इंजे करसे था है तो एकर साथ फसने मャंना थाप दो प्लावाले नन के सकते हो कितना सुंदर को प्लावणसल तो है बना वे वीडियो आ कर गॉत एक महांना है वीडियो नम् स तरहू कर 15, 20, 20 cm. 23